और जसे कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं यह है कुंत भयो के साथ सरों में से दोस्तों एक शर बासायन के लगना आज़े दर्म ये किया आए किया बगवाने हो ज्यान रख था कुछ नियोधा है अटी का मरें अबे का माले ऎकुरी ना थेक अब थें आपि अनियोधाए कॉर। डाभवानेत्सार ल स्केष्व। इस समीधी दोतों भेविये मेंसे के खेक है कि ने भीगना चरेशų चाष्वय। और आप देख रहे हैं पाड़ी जिंदावाद दोस्तों अब मेरे चनल पर नए है तो कि पर लाइक शेर सब्सक्राइब को नह भूले और दोस्तों मेरे साथ आप देख रहे हैं गौरूश मायरा ठाकूर और प्रयांका ठाकूर हम जा रहे हैं दोस्तों घूमने और फिलहाल ह पर होगा मान नियाना जी का मंदी दोस्तों जहां हम जा रहे हैं और काफी ब्यूटिफल प्लेस है गूमने लाइक प्लेस है तुरिस्ट प्लेस आप बोल सकते हैं वहां हमने ऐसा सुन रखा कि पांड़ों के दोरा तीर चलाए गए थे वहां को ऐसा पत्थर भी है और साथ सर भी है स्रोबर जिन को आप बोल सकते हैं और बहुत कुछ देखने हैं हमिरपूर मंडी नेच और इस नेच पे मेरे खाल से नो किलमेटर आगे एक जगा आती है कलखर और कलखर से टन करेंगे हम रिवालसर के लिए ब्लॉग आपको पुसंद आए अच्छा लगे दोस्तों सेर्ज बीकरना है और आए फिर चलते हैं तो अभी हम रिवालसर से जस्ट 1 km पिछे हैं और सामने आप शायन बूर देख सकते हैं यह जाता है मा न्यानादेवि के लिए दूरगा पूर 7 km न्यानादेवि मातामंदी 10 km और रिवालसर 1 km मंडी 25 km हम पहुंचे हैं कुंत भी हो से थोड़े से पीछे और सरकी धार यहां का नाम है और घने जंगल आपको मेरे बैक वाले साड़े भी तो चारो तरफ यहां गने जंगल है हम तो बाइक पहे हैं गाड़ी है तो ठीक है रोड मतलो अगर बारिश ना हुई हो और सामने बाप देख सकते हैं थोड़ा ओफ रोड नहीं है यहां हमारे रुकने को कोई अचेते नहीं था यहां जहां हम रुके आभी इसने पता क्या रहा है इसने अपने टोपी फैंक दी पिछे और फिलाने के लिए में जाना पड़ा और बड़ी सतान होगी देखो अभी इसको कुछ ना कुछ चाहिए फिन ले के लिए एक करने के लिए दोस्तों आपको हम उपर मिलेंगे जहां बोलते हैं साथ सार है ना परीका साथ सार है कुंत भ्योश जग अग अगनाम है मुष्क वाद नयानदेवी माता मंदिर हम जाएंगे आपको बदर्शन कराएंगे और वहाँ बादश्टों का थोड़ा एक मिर खाल से गुफा बगयार भी बोलते हैं तो ऐसा मुझे सुना सुनाई बाते हैं मैं कभी मतलब इससे पहले गया था पर मैंने इतना ची तरह से बीजित नहीं करा है जितना मैं लोगों से वहाँ से लोको लोगों से बात करूंगा पूछूंगा यहां के बारे में होलेडित दूँद अलोगों सेकता है होलेडित सब्सक्राइए कि अजरी नतल से लोगों dilemma वसक्ति करूछ मेरत खाले मेरत शा और सद्सक्राइए कंडूंधित मैरत में तो खालेँ वही अड़ा है रेएग्य करू आप्टनस दूए खेहए खाल ने से कचिसी अशर फैर behaviors को मंगातने हुच्छhte मारात्यस फैर नगपडे किलुछ दो कीछूछ्टा यह थे मत्क्यूद काल दौत सच दूल्ब प्रें लाम लखे हैं धुड़ाणे, यह आपसर भनी दू दूम्ट निकलना पान यहां अच्छा गाल करने मिसे लगा ताया तुसे तुसे में आपना ठीका लूए अब अब्याइं स्क्राणह रोपप ना आघ बने गुद्वानी हारा तुक्राणी ना इन्हों ने वह बनाएं यह साथ माता मंदिर जैसे कि इन्हों ने बताया कि यह सर जो बने हैं पांड़ों के दोरा रहे हैं और कुंती माता मंदिर यहां आप सामने देखे देखे सकते हैं और यह शर सातो सरो में से एक सर और जैसे कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं यह है कुंत भयो के सातो सरो में से दोस्तों एक सर और जैसे में लोकल से देखनों को मिलेंगे बट कुछ पानी के बज़े सुख चुके हैं कुछ हो में पानी है और एक उन शरों के भी लग लग नाम है और उनके नाम मुझे पता नहीं है अगर मैं किसी लोकल से मेरी बात होती है तो मैं उनसे पूछूंगा और बता जाता है कि अरजुन ने तीर मा कर दो देखो मचली या काय मचली ओ देखो इह पदेनी उच पाता तो देखो अ के लिए मचली या हे है अब ही हम हैं चाहां और जेह ऑरचन की कुफा है और सामने अरचा चे से दिख से जे माता यहां से आप एंट्री बोड लगा है और यहां से आप एंट्रिनिस कर सकते हैं और मेखाल से यहां उपर जैसे है आर्चुन दोरा बनाएगी गुफा और इसके जस्ट उपर है नियना मातर के मंदिर जहां हम आपको भी लेके चलेंगे किना जारे बिरिंगा एंट्रिएट पर आपको देखो दोस्तों ऐसी गुफाएं देखने को मिलेंगी और यह देखो खूबशूरत निजारा बारिश मानवाने वाली है उपर आप जैसे बादल देख रहे हैं और नीचे यह कुछ सूके हुए सर हैं दोस्तों माला शरोबर है जील है शर का मतलब श इतना सही लग रहा है देखने में वाह। कि अधर गुफाएं आप जो के हैं और अंदर नो वीडियो नो कैमरा अलाउड नहीं है फोटो भी नहीं की सकते बादिष्टों की मूर्तियां अरखी गई है बनाई गई है और मूर्ति के नाम है पदम शंभव करके बदा रहे हैं और बादिष्ट ही है है यहां दोस्तों ह हिंदू टैंपल नहीं है बोधिस्टों के ही मुर्ति अंदर आपको देखने को मिलेगी का अच्छा फील हुआ दोस्तों अंदर जाके और अभी हम जा रहे हैं मानियाना जी के मंदर की तरफ हमारे हिंदू दर में मांदर लिखंगे तो यहां अन्टी इन पे पौला प्रों मतलो और इनको चृट ने से जैसे हों से जूड़ते रहते हैं और जितने फट जाएंगे उतने बीमारी का या रोग दोस्त इस सब का नास करते हैं में रिखाल से ना ग्राया मनतियां दूर करने यह देखो जी अगर आप रिवाल से गूमने आते हैं दोस्तों ना माता मंदिर आते हैं तो आप होमस्टे कर सकते हैं प्रिंस होमस्टे आपको यहां एंट्रेंस पर जहां आरजुनकूफा मैंने बताई और यह जो ना माता मंदिर के लिए उपर रास्ता जा रहा है यहां मल जाएगी अंटी कर दुकान जी ने परशाद को ड्रिंग और यह पताने कि इनका प्रिंस होमस्टे और सामने साइट न देख पारे हैं दोस्तों और यहां प्रिशाद की दुकान ने मिलेगी और सामने है माता जी का भव्या मंदिर यहां मौसम बड़ ठंडा है सरदियों में जैसे मैंने बात की हैं लोकों से तो यहां बर्फ किरती है और गर्मियों में अच्छा मौसम रहता है जैसे आजकल ग प्रिंकल यहां से प्रशाद है तो दोस्तों यहां से हमने प्रशाद विगर ले लिया है और अभी हम जा रहे हैं मंदिर प्रशर की तरफ चुन्नी प्रशाद विगर आपको यहां मिल जाएगा और गोरुगाई फस्ट विजिट है जै माता दी मांबातारो आश्रो हो माहो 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 मुठी बर बाजरो ने भर बाणियारो देजे आंगणिये पारडा जुलाव जे मां आंगणिये पारडा जुलाव जे दिवानी दिवेट ने गीती पलाड जेने नेहडारुडा दिपाव जे तारा जुरुडा नी चड़ती राख जे मां तारा जुरुडा नी चड़ती राख जे यहां नीचे से हम आये हैं दोस्तों और नीचे तक देख सकते हैं कितने धुंद चा चुकी है हलंकि मौसम बारिस वाला है बट यहां का मौसम पलवर में बदल जाता है आप सामने जैसे देख पा रहे हैं यह देखो गोरु की दोस्त मिल चुकी है और इसके साथ खेल रही ह ऑगुल कर इसको कासे है दार रही है इसको यह बड़ी सतान होगी गोरु छोटा बिलू आ यह तेरज़ा छोटा बिलू अब पुजुारी जो यहां केम से मेंने बात करी तो उनमेर को बताया है की यहां लंगर पूरे साल बार चलता है और तीन बश्ता का आप लंगर खा सक साथ आपको बहुत कुछ यहां देखने को मिलेगा दोस्तों प्रकृति के खुबशूर्थ निजा रहे हैं अब बरतन थालियां गिलास खुद ले सकते हैं जैसा प्रेंग का ले रही है चलो खाना खाने के बाद दोस्तों आपको बरतन खुद दोने पड़ते हैं और ऐसा कुछ यहां बवस्ता है दोनों साइड यहां भी बरतन दोने के लिए पूरी बवस्ता की गई है लंगर खाके आमब जारे है रिवाल स्री की तरफ और मैं को एक पापताना जाता हूं कि मिर को इतना सही लगा लंगर खाके कम से कम तीन-चार सब जिया ना भेंका बड़ी शेपू बड़ीयां खटा धाल जो भी मतलब धाम जैसे धाम यह माचिल धाम में बनती है दोस्तों बैसी कुछ उने प्रेपरिशनी करी थी और इनकी शेवा के लिए खिक भाई इनकी शेवा के लिए दोस्तों मैं मतलब बड़ा खुछ हुआ ऐसा देखे और ऐसा कुछ करना चीए ऐसे मंदरों में और जैसे मेरी लोकल से बाहत हुरी थी बता रहे थे कि चौबीस मेरे खल स पूरा साल पर बंडारा का अनद आप ले सकते हैं तो ऐसा कुछ अनभब मैंने यहां किया अगर आप नयना माता मन दिराते हैं तो आपकी खाने के टैंशी भी दूर होगी दोस्तों घूमने के साथ-साथ आपको खाना मिलेगा और अभी आप काने जाने का ट्रेबलिंग का थोड़ा खर्च लगेगा दोस्तों तो आप जरूर कर सकते हैं अब यहां बुच्ठ की जाँक्र पूस्ता शामने दा दोस्तों और और नंबर प्रदान जी का सताचिव जी का और लंगर प्रवारी का आप इंसे कॉंटर्च कर सकते हैं और यह सब कुछ कारिक्रम यहां बैसे डेली अच्छा बैसे बरात्रों में और संडे और मंगलबार को जादा है ठीक है और गुमने के कुण जी पॉइंट है मलो जो अच्छा जब गुफा है यहां और गुफा है जी तो इसमें के वह बारा मेने जल बैसा ही रहेगा थोड़ा कम होगा रोगा पर सुखेगा पानी बिल्कुल भी ठीक है पानी बैसा है और जैसे यहां रुगणाओ किसी ने विस्रामगरिय विया और सराय भी मंदिर की आच्छा विस्रामगरिय जो है पी डवल्डी वालों का है अच्छा इसकी बूकिंग ऑफिस से भी और उनलाइन भी ठीक है जी और कितना रेंट जो सरकारी जो जो बाले है उनको एक सुनब या दो सुपचास है अच्छा जो हमाचल प्रदेश है अच्छा बाक्यों के लिए 4-5 सुरुपे ए श्राय के लिए प्री है सराय का कोई रेंट ने बाले और सराय में कभी भी रूख सकते हैं और सराय में हमारे पास बीप रूम यह अनके भी नगार विटो पना सकते हैं ख़ोड बना Egypti ऑफिर आ में घर घचाव और समान ला पड़ते नहीं अधया चले कि अधनीा है पससी को 5 बजे आती है को फिर रिवाल्चर से मिल जाए यपको तो 6 बजे आप ना साद 27 छा और संसे चले जाना हो तो फिर दिन को तो सुबह नौ वजे, दस वजे, एक वजे, तीन वजे, ऐसे ऐसी वजी जा है, ठीक है बजी, आप से मिल को बात करके बड़ा अच्छा लगा, ठीक है बड़ा दन्या वादा ना, अच्छी इन फिशन दिया आपने, ठीक है बजी, अब इदिन के तक्रीमन तीन वजे और आई होप आपको हमारे छोटा से ब्लॉग पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो क्यों पैस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना भूले, ठीक है दोस्तों, जैहिंद, जैहिमा चल